हेलो दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं ये है Radha Ka Ghar और यहाँ भी सुबह का टाइम है। राधा और श्याम यहाँ पर सो रहे हैं। चलिए देखते हैं आगे की कहानी में क्या होता है। और फिर तभी राधा की नींद खुल जाती है। हाँ, अरे लगता है सुबह हो गई है, चलो मैं जल्दी से उठ जाती हूँ। कितना अच्छा लग रहा है आज, कितनी अच्छी सुबह है। अरे हाँ, चलो जाकर देखती हूँ श्याम के पापा आए या नहीं शहर से। कल फोन पे बात तो हुई थी। हो चलो जाकर देख ही लेती हूँ। अरे अरे ये क्या, श्याम के पापा तो अभी तक नहीं आए। बोल तो रहे थे कि आ जाएंगे सुबह सुबह, अभी तक नहीं आए, क्या बात हो गई? अरे हाँ, कुछ तो बोल रहे थे कि श्याम के लिए सरप्राइज लेकर आने वाले हैं, शायद उसी में टाइम लग गया हो। चलो मैं जाकर लालटेन बंद कर देती हूँ जल्दी से। और यहाँ राधा लालटेन बंद कर देती है। श्याम के पापा तो रात को बहुत ही ज्यादा खुश दिख रहे थे, पता नहीं कौन सा सरप्राइज लेकर आने वाले हैं श्याम के लिए। चलो मैं जाकर गैया को चारा दे देती हूँ जल्दी से। हाँ माधुरी रुको, आ रही हूँ। और यहाँ राधा गैया को चारा देने के लिए जाने लगती है। अरे हाँ ये रहा, अभी तो ताज़ा ही है ये, चलो पहले ये दे देती हूँ गैया को। ये लो गैया, इतना खा लो, फिर तुम्हें और भी ताज़े ताज़े घास ला कर दूंगी। <laughs> अच्छे से खाओ मेरी प्यारी माधुरी। और फिर यहाँ श्याम भी जाग जाता है। और फिर श्याम उठकर वहां से जाने लगता है। और फिर श्याम यहाँ खटिए पर बैठ जाता है। अरे श्याम बेटा, तुम इतने खुश क्यों दिख रहे हो? लगता है रात को तुमने भी तुम्हारे पापा की बात सुन ली थी, इसीलिए बहुत खुश हो तुम। कैसे इंतजार कर रहा है अपने पापा का। <laughs> कितना प्यारा दिख रहा है मेरा बेटा। थोड़ी देर और रुको श्याम। और यहाँ श्याम के पापा आ जाते हैं। अरे भाई जल्दी उतारो इसे, अच्छे से उतारना, टूटना नहीं चाहिए। अरे वाह, ये तो उतर गया। श्याम तो देखकर इसे खुशी हो जाएगा। चलो मैं जाकर दिखाता हूँ सबको, मजा ही आ जाएगा। चलिए भैया आप जाइए, आपके पैसे मैंने दे दिए हैं ना, चलिए जाइए यहाँ से। अरे हाँ हाँ जा रहा हूँ, चलो चलो मैं जाता हूँ। राधा और श्याम इसे देखकर तो खुशी हो जाएंगे। अरे भाई कहाँ पर हो राधा, देखो मैं आ गया, जल्दी आओ यहाँ पर। अरे वाह, इनका रिएक्शन देखने के लिए तो मैं बहुत ही ज्यादा खुश हूँ। अरे कितना ज्यादा भारी, चल रख देता हूँ उसे यहीं पर। आह, देखो राधा। अरे श्याम के पापा ये क्या लाए हैं आप? चलो जाकर देखती हूँ इतना बड़ा क्या लेकर आए हैं आखिर श्याम के पापा। अरे ये सब क्या है? ये क्या है श्याम के पापा, जल्दी बताइए ना, ये तो बहुत ही ज्यादा बड़ा दिख रहा है। यही है क्या सरप्राइज श्याम के लिए? अरे हाँ मेरी भोली राधा, यही है। श्याम इससे खेलेगा, बहुत ही ज्यादा खुश हो जाएगा, देख लेना। अरे लेकिन ये तो बड़े बच्चों का खिलौना दिख रहा है, श्याम इसे नहीं खेल पाएगा। श्याम के पापा देखिए ना कितना बड़ा है ये, और ये जुड़ाने उड़ाने का है, श्याम अभी थोड़ी ही ना जानता है। अरे भाई नहीं जानता है तो सिखा दूंगा मैं उसे, मुझे तो आता है ना। चलो श्याम बेटा कहाँ पर हो तुम भाई, जल्दी आओ, देखो तुम्हारे पापा आ गए हैं। अरे हाँ श्याम के पापा, वो आपका कब से इंतजार कर रहा था, लेकिन उससे नहीं खेल पाएगा ये। और फिर श्याम खिलौना देखकर बहुत ही ज्यादा खुश हो जाता है।
चलो श्याम आ जाओ यहाँ पर। और फिर श्याम दौड़ते दौड़ते अपने पापा के पास जाने लगता है। चलो इसे अब मैं खोल देता हूँ। हाँ यहीं से खुलता है। यहाँ श्याम दौड़ते दौड़ते आ रहा होता है। अरे पता नहीं क्यों मुझे लग रहा है ये बड़े बच्चों का गेम है, श्याम इससे नहीं खेल पाएगा। चलो देखती हूँ मैं भी। और यहाँ श्याम अपना खिलौना देखकर बहुत ही ज्यादा खुश हो रहा होता है। अरे भाई श्याम, यहाँ वहाँ क्या देख रहे हो? चलो चलो जोड़ना शुरू करो। चलो चलो हम दोनों मिलकर जोड़ेंगे। ठीक है, ये वाला तो वहां पर जुड़ेगा और ये वाला यहाँ पर। अरे लेकिन ये वाला हिस्सा कहाँ पे लगेगा? अरे मुझे ही नहीं समझ में आ रहा है मैं क्या करूँ। ये तो अकेला एक पीस है, ये कहाँ पर लगेगा? अरे मैं तो सब भूल ही गया, मुझे ही नहीं समझ में आ रहा है कि इसे कैसे लगाना है। तो श्याम क्या खेल पाएगा इससे? अब मैं क्या करूँ भाई। यहाँ श्याम अपने पापा को देखकर रोने लगता है। ये देखो, मैंने बोला था कि ये बड़े बच्चों का खिलौना है, लेकिन श्याम के पापा तो मानने का नाम ही नहीं ले रहे हैं। श्याम के पापा क्या हुआ? देखिए श्याम रो रहा है। अरे राधा तुम सही थी, मुझे ही नहीं आ रहा है जोड़ने के लिए। अब मैं जा रहा हूँ, मुझे बहुत ही ज्यादा काम है। चलो मैं जाता हूँ यहाँ से। हाँ, इतने प्यार से मैं लेकर आया था श्याम के लिए, चलो मैं जाता हूँ। और यहाँ श्याम अपना खिलौना ऐसे ही पड़ा देखकर रोने लगता है। और यहाँ से सोनम और सोनम के दोस्त गुजर रहे होते हैं। चलो चलो दोस्तों, आज हम बड़े मैदान में खेलेंगे, बहुत ही मजा आएगा। हम बड़े हो गए हैं ना, चलो चलो चलते हैं। अरे अरे लोको ये क्या है? अरे वाह, ये तो पजल वाला गेम है, जोड़ने वाला। अरे श्याम, ये तुम्हारा है क्या कैसल जोड़ने वाला? ये तो बहुत ही अच्छा है, मुझे बहुत ही दिन से खेलने का मन कर रहा था। अरे वाह कितना अच्छा है, लेकिन ये यहाँ पर कैसे आया? अरे वाह सोनम बेटा, आओ आओ, कैसे आना हुआ तुम्हारा? अच्छा ये ये तो श्याम के पापा लेकर आए हैं शहर से श्याम के लिए, लेकिन देखो ना श्याम इससे खेल ही नहीं पा रहा है, इसलिए बहुत ही ज्यादा उदास हो गया है। तुमको आता है क्या बच्चों? अरे राधा आंटी आता है, क्या बात कर रही हैं आप? इसे तो हम जोड़ भी सकते हैं और उसमें खेल भी सकते हैं। हम लोग खेल सकते हैं क्या राधा आंटी, बताइए ना। अरे सोनम बेटा, ये भी कोई पूछने वाली बात है? खेलो बच्चों, मजे करो और साथ में श्याम को भी सिखा देना, ठीक है ना? तब तक मैं जाती हूँ अपने घर के सारे काम कर लेती हूँ जल्दी से। ये बोलकर राधा वहां से जाने लगती है। चलो मैं बिस्तर भी खड़ी कर देती हूँ जल्दी से। अरे वाह सोनम, इसको खेलने में तो मजा ही आ जाएगा। चलो चलो कैसल को जोड़ते हैं, जल्दी से बनाते हैं, मैं तो बहुत ही ज्यादा एक्साइटेड हूँ। चलो चलो खेलते हैं, चलो आ जाओ सोनम, जल्दी करो। अरे हाँ हाँ चलो चलो जोड़ते हैं, बहुत ही मजा आएगा। देखो राहुल तो शुरू भी हो गया। अरे हाँ सोनम, चलो चलो हम भी चलते हैं। ये वाला कहाँ पर लगेगा? अरे हाँ चलो इसे मैं यहाँ पर लगा देती हूँ, यहीं पर लगेगा। और फिर सोनम धीरे धीरे कर कर क्यूब को जोड़ने लगती है। अरे इसका तो छत में कहाँ पर लगाऊं? हाँ ऊपर से लगाता हूँ, चलो यहाँ पर लगा देता हूँ। और फिर राहुल भी क्यूब को जोड़ने लगता है। अरे हाँ ये तो यहीं पर लगेगा, चलो फिट कर देता हूँ। और ये बस हो गया। अरे वाह, ये तो बहुत ही अच्छा दिखने लगा अभी से ही।
अरे इसको मैं कहाँ पर लगाऊं? हाँ लगता है वहां पर लगेगा वो, चलो मैं जाकर लगाती हूँ जल्दी से। अरे वाह ये देखो मैंने भी जोड़ दिया एक क्यूब। <laughs> कितना अच्छा दिख रहा है। चलो और भी मैं लगाती हूँ। और सबको देखकर यहाँ श्याम भी खेलने लगता है। <laughs> और यहाँ सारे बच्चे केसल बनाने में लग जाते हैं। धीरे धीरे कर कर सारा केसल बन रहा होता है। अरे वाह कितना मजा आ रहा है। अरे वाह ये छत तो बन ही गया हमारा, अब बस यहाँ पे किला लगाना बाकी है। अरे हाँ राहुल वो तो मुझको ही पता है, चलो चलो अब किला भी लगाते हैं हम। अरे सोनम देखो कितना ऊंचा बन गया हमारा केसल, मुझे तो डर लग रहा है। और यहाँ आधा किला तैयार हो जाता है। अरे वाह देखना इस किले में मैं ही रहूंगा। अरे हाँ हाँ रहना, लेकिन देखो हमारा पिंक वाला किला कितना अच्छा है, इसमें हम सब रहेंगे। <laughs> चलो चलो अभी आखिरी पीस अब इसको लगा देते हैं। अरे लेकिन ये तो बहुत ही ज्यादा भारी है। चलो दोस्तों तुम सब भी आ जाओ, चलो हम सब मिलकर लगाते हैं आखिरी वाले पीस को। अरे हाँ हाँ रुको मैं आ रहा हूँ, चलो मैं जाता हूँ। चलो चलो जोर लगा के हईशा, जोर लगा के हईशा। अरे राहुल धीरे धीरे, चलो चलो यहाँ पर जोड़ते हैं। अरे वाह ये तो बहुत ही अच्छा दिख रहा है। और ये बस हो गया। अरे वाह हमारा पूरा कैसल तैयार हो गया। अरे वाह अब तो मैं अपने कैसल के ऊपर जा रहा हूँ दुश्मनों पर नजर रखने के लिए, मैं दुश्मनों को अंदर नहीं घुसने दूंगा। अरे वाह यहाँ से तो पूरा नजारा दिख रहा है, देखो हमारा पूरा राज्य दिख रहा है। अरे चिंकी तुम्हें नहीं लगता है कि कुछ गायब है इसके अंदर? मैंने कुछ तो देखा था शुरू शुरू में। अरे हाँ सोना मुझे भी कुछ तो याद आ रहा है, कुछ तो था वो, तुम्हें याद है क्या चिंकी? अरे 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 हाँ वो जो झूले में बैठा हुआ था प्यारा सा सिपाही, वो गायब है, देखो उसकी जगह पर श्याम बैठा हुआ है, पता नहीं वो कहाँ पर गया। चलो चलो हमें ढूंढना पड़ेगा, जल्दी चलो, वो तो बहुत ही प्यारा सिपाही था, वो हमारी रक्षा करने के लिए था। अरे वो तो यहाँ पर है ही नहीं, कहाँ पर है? अरे सोनम वो यहाँ पर भी नहीं है, कहीं नहीं दिखाई दे रहा है। अरे वो तो यहाँ पर भी नहीं है, पता नहीं कहाँ गया। अरे भाई लड़कियों तुम सब कहाँ पर ढूंढ रहे हो? वो देखो गैया के पास पड़ा हुआ है सिपाही, जल्दी से लेकर आओ, जल्दी लेकर आओ। अरे हाँ, अरे गैया thank you हमारे सिपाही का ख्याल रखने के लिए। चलो जल्दी से लेकर जाती हूँ इसको। ये देखो दोस्तों हमारा सिपाही मिल गया, अब ये हमारा बहुत ही ज्यादा ख्याल रखेगा। चलो चलो इसे लगाते हैं। चलो इसको सबसे ऊपर लगा देती हूँ, सबके ऊपर नजर रखेगा। और यहाँ पर सारा कैसल बनके तैयार हो चुका है, सारे बच्चे इसमें मिलकर खेल रहे हैं। श्याम भी यहाँ पर बहुत ही ज्यादा खुश है। अरे वाह देखो हमारा कैसल कितना मजबूत और बड़ा है, अब हम पर कोई भी नहीं हमला कर पाएगा। अब तो हम यहाँ पर ही खेलेंगे दिन भर। राहुल नजर रखो, हमारे दुश्मन आसपास ही होंगे। अरे हाँ हाँ मैं नजर रख रहा हूँ, मैं दुश्मनों को अपने कैसल में नहीं आने दूंगा। अरे वाह चिंकी कितना मजा आ रहा है ना यहाँ पर। हाँ मुनमुन तुम सही बोल रही हो, बहुत ही ज्यादा मजा आ रहा है। <laughs> और यहाँ श्याम भी मजे ले रहा होता है।
अरे बच्चे इतने हंस के रहे हैं। अरे अरे ये क्या? अरे भाई बच्चों ने तो पूरा कैसल जोड़ लिया, कितना अच्छा दिख रहा है। <laughs> अरे वाह सोना और बच्चों तुमने कमाल कर दिया। श्याम के पापा तो कभी भी नहीं जोड़ पाते। और फिर यहाँ से श्याम के पापा भी आ जाते हैं। अरे अरे ये क्या? अरे वाह ये तो पूरा खिलौना जुड़ चुका है। किसने जोड़ा भाई इसे? बच्चों तुम सबने जोड़ा है क्या इसको? हाँ हाँ हमने जोड़ा है।
अरे हाँ हमने जोड़ा है इसको।
अरे यार देखो ये बच्चे कितने ज्यादा समझदार हैं, कितने अच्छे से जोड़ लिया, मैं तो बिल्कुल नहीं जोड़ पाता। हाँ हाँ श्याम के बाबा मुझे पता है, आप तो दुम दबाकर भाग गए और इन बच्चों ने पूरा कैसल तैयार कर लिया। अरे हाँ राधा मैं मान जाता हूँ। और यहाँ पर सारे बच्चे खेल रहे हैं। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you for watching.